देखा होगा आप लोगों ने कि पिछली बार भी हमारे कई वैज्ञानिकों ने, कई डॉक्टरों ने सलाह दी थी कि दूसरी लहर कोरोना की आएगी, लेकिन फिर भी आपने देखा है कि हमारी व्यवस्था वही रही जो पहली लहर से पहले जो व्यवस्था थी। हम लोगों ने कोई सुधार नहीं किया हुआ था, ना तो हम लोगों ने ऑक्सीजन का भंडार किया हुआ था, ना ही हम लोगों ने जो आपके हॉस्पिटल्स हैं इनकी व्यवस्था ठीक की हुई थी। तो उसी का परिणाम आप देख रहे हैं कि भुगत भी रहे हैं हम लोग। एक बहुत बड़ी जनसंख्या में एक तरह से संख्या आप कह सकते हैं कि डेली लोग मारे जा रहे हैं और आप देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ी संख्या में कोरोना पॉजिटिव केस भी आ रहे हैं। और ये भी हकीकत है कि आप समझिए कि आज टेस्टिंग करवाने के लिए लोग कम ही जा रहे हैं, ना के बराबर जा रहे हैं। फिर भी आप समझिए कि अगर इतने बड़ी संख्या में लोग अगर कोरोना पॉजिटिव पाए जाते हैं तो एक चिंता का कारण बना रहता है। और आप देखिए दुनिया में सबसे ज़्यादा हमारी स्थिति बुरी हाल है, समझ रहे हैं आप लोग। तो एक बात और हमेशा याद रखिए कि आपकी मदद के लिए कोई नहीं आने वाला है और हमारी या आपकी या किसी भी व्यक्ति के अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो उसका भुगतान हम लोगों को ही करना पड़ेगा। आप समझिए कि एक परिवार से अगर कोई मेंबर जाता है तो उस परिवार को ही दुख दर्द होगा, ना कि आपके नेताओं को किसी को। आप सोचिए इतनी बड़ी जनसंख्या में लोग मारे गए हैं, किसी नेता ने आप समझ सकते हैं कि दुख प्रकट किया हो या दुख जो भी आप समझिए हमदर्दी जताई हो, कभी कोई नहीं देखने को मिलेगा आपको। तो इसलिए कह रहा हूँ कि अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा हुआ है, जहाँ है सेफ रहिए। अगर ज़िंदगी रही तो आप सब कुछ कर लेंगे और जब ज़िंदगी ही नहीं रही तो सब कुछ धरा का धरा रह जाएगा। तो याद रखिए, अभी फिर से कह दिया है वैज्ञानिकों ने कि तीसरी लहर जो आएगी इसे टाला नहीं जा सकता है। और याद रखिए अभी पहली ही लहर मतलब दूसरी लहर को हम लोगों ने कंट्रोल नहीं पाए पाए हैं। अभी आप देख रहे हैं कि पूरी तरह से एक तरह से चरमराई व्यवस्था बनी हुई है, लोग किस तरह से जूझ रहे हैं, ऑक्सीजन के आप लिए देख रहे हैं आप लोग किस तरह से एक तरह से तड़प रहे हैं लोग। तो कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर नहीं टाली जा सकती है, ये आपके डॉक्टरों ने भी कहा है और वैज्ञानिकों ने भी कहा है। अब आपकी सरकारें किस तरह से इसे लेती हैं वो उन पर निर्भर रहता है। देश में कोरोना विषाणु संक्रमण के मामले में तेजी के बीच भारत सरकार के वैज्ञानिक सलाहकार के बीच VijayRaghavan ने एक और चेतावनी जारी की है। उन्होंने कहा है कि देश में कोरोना की तीसरी लहर को टाला नहीं जा सकता है। हालांकि उन्होंने कहा है कि इसके समय और तीव्रता का पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता है। अभी आपने सुना होगा कि एक नया स्ट्रेन आया हुआ है जो इस कोरोना से 10 से 15 गुना और खतरनाक है और फैलने की क्षमता भी रखता है। और आप समझिए कि हमारे देश में सलाह तो हर कोई देता है, लेकिन उन्हें मानता कौन है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही बनी हुई है। आपने देखा है कि जीएसटी अच्छा था, फिर आप देखिए, आप लोग नोटबंदी करना ठीक है, अच्छा था, लेकिन उससे किस तरह से करना था ये ज़रूरी मायने रखता था। लेकिन कई आपने देखा है अर्थशास्त्रियों ने दिया था, इस तरह के सुझाव भी दिए थे, लेकिन हमारी सरकारें मानती कहाँ है उन्हें। वो तो अपने आप को ही वैज्ञानिक, अपने आप को ही अर्थशास्त्री, अपने ही आप को ही एक तरह से डॉक्टर सब कुछ समझ के बैठी हुई हैं। तो इसी का परिणाम हम लोग भुगतते भी हैं। देखिए, सामने वाला कभी सलाह दे रहा है तो हो सकता है कि उसकी सलाह ठीक हो, हमें सुनना तो चाहिए, हमें उस पर अमल तो करना चाहिए कम से कम। लेकिन हमारे एक तरह से आप समझिए, जो नेता होता है वो किसी की बात मानता भी नहीं है, और ये भी हकीकत बनी हुई है। आप देख सकते हैं कि अमेरिका कितनी बड़ी संख्या में, अमेरिका में भी डेथ होती थी, कोरोना पॉजिटिव आते थे, लेकिन उन्होंने कंट्रोल पा लिया है, उन्होंने व्यवस्था बनाई हुई है, सिस्टम को अच्छा किया हुआ था। हमारे यहाँ अभी भी देखिए आप लोग, वही बंगाल, असम वही चल रहा है। और याद रखिए, मुझे ऐसा लगता है, देखिए आप समझिए कि बंगाल में जो कुछ भी हो रहा है गलत हो रहा है। हमारे देश में इस हिंसा के लिए कोई जगह नहीं रही है। चाहे आप लोग भगवान बुद्ध के समय जाइए, भगवान महावीर के समय, अशोक के समय, या फिर आप लोग देखिए एक तरह से आप लोग गांधी के समय चले जाइए, कभी भी हिंसा का एक तरह से आप कहिए साथ कभी नहीं दिया इन लोगों ने। और बंगाल में जो भी हो रहा है उसमें ममता बनर्जी को एक तरह से एक्शन लेना चाहिए। लेकिन आप एक बात और सोचिए कि केवल आप कहें कि किसी एक धर्म के प्रति हो रहा है, ये भी गलत है। क्योंकि अभी आप टेलीग्राफ एक न्यूज़पेपर आपका निकलता है कलकत्ता से, और वो किसी का पक्षपात नहीं करता है, बहुत बढ़िया न्यूज़पेपर है। उसमें आप देखिए कई हर धर्म के साथ इस तरह की हिंसा की जा रही है। जो चुनाव जीते हैं टीम टीएमसी के जो भी लोग या हारे हैं, उनके द्वारा उन लोगों पर प्रताड़ित किया जा रहा है एक तरह से, फिर चाहे वो आपके लेफ्ट के हों या कांग्रेस के हों या बीजेपी के लोग हों, उन पर, उनके ऊपर, समझ रहे हैं। तो जो भी हो रहा है उस पर बहुत जल्दी कंट्रोल भी करना चाहिए ममता बनर्जी को। लेकिन याद रखिए, इसके मतलब आप सोचें कि अगर इसके इस तरफ नज़र मतलब घुमा के लोगों की, या इस तरफ लोगों को शिफ्ट करके आप दूसरी तरफ आप अगर व्यवस्था को सुधार दें, तो मुझे लगता है ये गलत है। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप बंगाल पर सबकी नज़रें गड़ा दें और तुम कहें, आप कहें कि एक तरह से कोरोना नहीं है, कोरोना की ओर आप ध्यान ना दें, तो ये भी एक तरह से गलत है। और अभी आप देखिए, मुझे लगता है कि एक कोई, मुझे ऐसा अंदाजा है कि आने वाले समय में कुछ ऐसी घटनाएँ होंगी कोरोना पर से लोगों की नज़रें उठा हटाने के लिए और ये सब भूलने के लिए कि लोग सब कुछ भूल जाएंगे, फिर धर्म से धर्म में बट जाएंगे। क्योंकि आप समझ सकते हैं कि जब जब ये पार्टियां हारती हैं, ये दंगे करवाती हैं। इनका एक तरह से इतिहास ही रहा है।
दिल्ली आपने देखा है किस तरह से जला था चुनाव हारने के बाद, और हम लोग इस इसमें नहीं समझ पाते हैं। इसीलिए तो कहता हूँ कि अंधभक्ति में मत डूबे रहिए। अब वो तो चुनाव वहाँ जीत कर निकल आए हैं, अब देखिए जनता का क्या हाल हो रहा है। आपको जिसे भी वोट देना है बढ़िया गुप्त तरीके से रहिए और अपना वोट डाल के चले आइए। क्या मतलब है आपको भक्ति दिखाने से, कौन आता है आपके काम में। खैर छोड़िए इसे, देखिए आप लोग सामने। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के संवाददाता सम्मेलन में राघवन ने कहा है कि कोरोना विषाणु विषाणु संक्रमण के नए स्वरूपों का मुकाबला करने के लिए वर्तमान टीकों को संशोधित करने की आवश्यकता होगी, यानी कि ये टीका उस पर पूरी तरह से काम नहीं करेगा। और आप देखेंगे, और इसके साथ ही टीकाकरण कार्यक्रम को गति भी देनी होगी, क्योंकि आप देख रहे हैं एक बहुत बड़ी संख्या भी हमारे देश में जनसंख्या है, तो इस पर भी हम लोगों को टीकाकरण एक तरह से बढ़ाने की ज़रूरत है। भारत में कोरोना विषाणु संक्रमण के कारण अस्पतालों में मरीजों की भीड़ बढ़ती जा रही है और बड़ी संख्या में लोगों को इसके कारण जान गंवानी पड़ी। राघवन ने कहा है कि जिस उच्च स्तर स्तर पर कोरोना विषाणु फैल रहा है उसे देखते हुए कोरोना की तीसरे चरण को टाला नहीं जा सकता है। हालांकि यह स्पष्ट नहीं है कि यह तीसरा चरण कब आएगा और इसकी तीव्रता का भी पूर्वानुमान भी नहीं लगाया जा सकता है। क्या हालत होगी ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन याद रखिए एक बात और, हमें तीसरी लहर को लेकर सचेत जरूर रहना होगा और वर्तमान टीकों के उन्नयन की किए जाने की निगरानी रखे जाने की व्यवस्था है। और वैज्ञानिक सलाहकार ने कहा है कि हमने राज्य सरकारों को जानकारी देकर जरूरी कदम उठाने को भी कहा है। और कोरोना कोरोना विषाणु के ब्रिटेन स्वरूप का असर अब कम हो रहा है और नए स्वरूप प्रभाव दिखा रहे हैं। सरकार के अनुसार महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल और उत्तर प्रदेश समेत बारह राज्यों में एक लाख से अधिक कोरोना विषाणु संक्रमण के मरीज उपचाराधीन हैं और कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, बिहार उन राज्यों में शामिल हैं जहां दैनिक मामलों में बढ़ोतरी दिख रही है। और आप सभी मालूम है कि इन पांच राज्यों में भी चुनाव भी हुआ था, फिर चाहे आपका केरल, तमिलनाडु हो, पश्चिम बंगाल हो, असम हो, पुडुचेरी हो, तो इनमें भी अब देखिए टेस्टिंग बढ़ेगी और इनमें भी आपके केस बढ़ने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, और अभी भी आप देख सकते हैं कि मदद के लिए आप देखिए कि किस तरह से जूझ रहे हैं लोग। और हाई कोर्ट हो या आप देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट हो, काफ़ी कुछ फटकार भी लगा जा लगा चुका है। देख रहे हैं केंद्र सरकार की हो या राज्य सरकारों को हो, लेकिन फिर भी ये सुधरने का नाम नहीं लेते हैं और बहुत सख्त एक तरह से आप कह सकते हैं टिप्पणियां भी की जा रही हैं। और पता है हम मतलब इतने आंख बंद करके अंधभक्ति में डूबे हुए हैं कि आप समझिए कि हम लोग कुछ भी हमें मतलब एक तरह से मैं कह रहा हूँ, बार बार मैं कह रहा हूँ कि मैं कभी भी हिंसा का सपोर्ट नहीं करूँगा, कहीं भी हो। लेकिन आप देख रहे हैं कि आप लोग चौबीस घंटा लगे हुए हैं केवल धर्म में बांटने के लिए।
केवल धर्म में बांटने के लिए। और इसका देखिए, याद रखिए, इसका भुगतान हमें भी करना पड़ेगा। अगर हम धर्म में इस तरह की नफरत फैलाते हैं, बांटते हैं, तो इसका न, ये नतीजा हमें भी भुगतने को मिलेगा। और वही है कि हम अपने बच्चों को जिस तरह से संस्कार देंगे वही तो हमारे आगे आने वाले समय में भी काम आएगा। बुढ़ापा भी तो आता है, उस समय क्या संस्कार दिए थे, क्या आप लोगों ने सिखाया था, वो ज़रूर मायने रखता है। वरना आपने देखा है कि अनाथ आश्रम या फिर जिस तरह से बने हुए हैं, इसी तरह से आपके लिए एक तरह से वृद्धाश्रम भी बने हुए हैं। खैर छोड़िए, और धर्म कोई भी हो, कभी कोई लड़ना नहीं सिखाता है, कोई बांटना नहीं सिखाता है, दूसरे को नीचे गिराना नहीं सिखाता है। बस इसकी जो धर्म की परिभाषा, जो आपके धर्म गुरु हैं या धर्म के ठेकेदार हैं या आपके राजनेता हैं, यही आपकी परिभाषा पलटते रहते हैं और वो आपको लड़ाते रहते हैं। और इसलिए देखिए, कोई नेता दंगे कभी नहीं होते हैं, दंगे कराए जाते हैं, इनकी पूरी एक तरह से गढ़े जाते हैं। और इसका भुगतान सबसे ज़्यादा करना पड़ता है आम आदमी को। मैं देख रहा था कई ऐसी भी फोटो एक तरह से भड़काने के लिए वहाँ लगाई जा रही हैं, फेसबुक पर वो फैलाई जा रही हैं, जो उन अभी की है ही नहीं है, बहुत पहले की घटनाएं घटी हुई हैं, उन्हें भी आप प्रचार कर रहे हैं, प्रसार कर रहे हैं। हम सच्चाई जाने बिना बिना भी करते रहिए। देखिए आप लोगों को भी भुगतान क्या करना पड़ता है। बस इतना है कि ध्यान रखिए, सच है तो उसे बढ़ाइए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सच, अगर सच नहीं है फिर भी आप लोग एक तरह से नफरत की खाई बढ़ाते जा रहे हैं। अब पश्चिम बंगाल की घटना से आप लोग यहाँ के अगर धर्मों को बांटें, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या किसी भी अन्य राज्य में, तो मुझे लगता है गलत है। वहाँ जो हो रहा है वो गलत है, उन्हें सजा मिलनी चाहिए। लेकिन उसका परिणाम अगर आप कहें कि यहाँ लागू करें तो ये भी गलत है। देख लीजिए अपना जैसा भी आप लोगों को लगे करते रहिए। अगर अच्छा लगता है और कुछ नहीं आगे की सोचते हैं तो ज़रूर करिए आप लोग, ठीक है। लेकिन अभी फ़िलहाल अपना काम ध्यान रखना है, समझ रहे हैं, वरना कब गिनती आपकी अगले आंकड़ों में शामिल हो जाए ये भी पता नहीं है। मौत सामने खड़ी हुई है और हम लोग सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। चलिए, भगवान आपकी रक्षा करे।